फ्रेंड्स, ये मेरे साथ हमेशा होता है कि मेरे हस्बैंड ना एक नया पैकेट खोल देते हैं बिस्किट का और बाकी के वैसे ही छोड़ देते हैं। तो इस बारिश के मौसम में तो एयरटाइट कंटेनर में रखे हुए बिस्किट भी सिल जाते हैं। तो मैं उसके लिए ना आपको एक ट्रिक बताती हूँ। एक पेपर नैपकिन में कोई से भी ब्राउन या वाइट राइस लीजिए और उन्हें ना अच्छी तरह से लपेट दीजिए इस तरह से और अच्छे से पैक करके बिस्किट के साथ में कंटेनर में रख दीजिए। चावल क्या करता है कि सारा मॉइस्चर, सारा गीलापन अब्जॉर्ब कर लेता और बिस्किट एकदम कुरकुरे और फ्रेश मिलेंगे आपको। फ्रेंड्स, मैंने इस महीने नए काजू ख़रीदे और जब मैंने पुराने वाले देखे तो उसमें थोड़े से घुन लग गए थे और नीचे पाउडर फॉर्म हो गया था डिब्बे में। तो मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरा जो नया फ्रेश काजू का पैक है उसमें भी ये घुन आ जाए। तो मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ उसके लिए। जो हम ये स्नैक्स के डब्बे ख़रीदते हैं जिसमें आ, मसाले वाले काजू होते हैं, उसके साथ फ्रेश रखने के लिए एक सैशे होता है। ये सैशे बड़े काम की चीज़ें, इसे फेंकिएगा मत। आ, आप एकदम क्लीन ड्राई कंटेनर लो और आपका जो फ्रेश ड्राई फ्रूट्स जो भी आप स्टोर करना चाहते हो वो रखो और ये सैशे जो आपको मिला है इसको पोच करके आपके ड्राई फ्रूट्स के डिब्बे में रख दो। इस पैकेट के अंदर जो भी केमिकल्स हैं जो आपके स्टोर बॉट कैजूज़ को फ्रेश रखते हैं वो आपके घर के ड्राई फ्रूट्स को भी फ्रेश रखेंगे और कीड़े से और घुन से बचाएंगे। मगर आपको एक ध्यान देना है, आपको प्रॉमिस करना होगा कि आप इस सैशे को काटोगे नहीं, खोलोगे नहीं और इसे पानी में नहीं डालोगे और बच्चों के हाथ नहीं लगने दोगे। ये सिर्फ फ्रेशनेस के लिए है और इसको खोलते नहीं हैं, तो इस बात का आपको ध्यान देना है। दोस्तों, अक्सर हम मसाले रेडीमेड ही ले आते हैं जो इस तरह के पैकेट्स में मिलते हैं। कुछ मसाले ज़्यादा यूज़ होते हैं और कुछ मसाले कम यूज़ होते हैं, लेकिन अगर ये मसाले खुले रह जाएं तो ये बेस्वाद हो जाते हैं। किसी भी पकवान को जायकेदार बनाने के लिए मसालों का ख़ास ध्यान रखा जाता है और इनको अलग-अलग डिब्बों में पैक करना बहुत मुश्किल है। तो इस तरह के जो प्लास्टिक के क्लिप्स क्लिप्स मार्केट में आजकल बहुत आसानी से मिल जाते हैं, उनसे आप इनको एयरटाइट सील कर लीजिए और एक ही डब्बे में सारे पैकेट्स को आप रख दीजिए। ध्यान रखिए कि ये डिब्बा स्टील का हो तो आपके मसाले एकदम फ्रेश रहेंगे, खुशबूदार भी रहेंगे। दोस्तों, बार-बार बाज़ार जाने की दिक्कतों से बचने के लिए हम घर में महीने दो महीने का राशन भर कर रखते हैं और जब हम इतना सारा सामान घर पर रखते हैं तो उनमें कीड़े और जाले लगने लगते हैं और स्पेशली दालों में तो जाले बहुत आसानी से लग जाते हैं। दाल के डिब्बों में अगर आप नीम की कुछ टहनियाँ तोड़कर साथ में स्टोर करें तो जाले और कीड़े लगने की प्रॉब्लम नहीं रहेगी।
ये देखिए मेरे पास में रखे हैं बहुत टाइम से और नीम के पत्ते इतने सूख भी गए हैं। गाइस, मसाले के डिब्बों में स्टोर किया हुआ मसाला लंबे समय तक खुला रहने के कारण मॉइस्चर पकड़ लेता है। मॉइस्चर के कारण उनमें गुठलियाँ पड़ने लगती हैं। तो इसलिए अगर इनमें थोड़ा-थोड़ा नमक मिक्स करके स्टोर कर दिया जाए तो ये मसाले लंबे समय तक फ्रेश और टेस्टी रहेंगे और इनमें गुठलियाँ भी नहीं पड़ेंगी। तो दोस्तों, मसाले अगर फ्रेश रहेंगे तो खाना तो टेस्टी बनेगा ही। दोस्तों, यहाँ मैंने डिश में दो अलग-अलग नींबू रखे हैं। क्या आप बता सकते हो कि इनमें क्या फ़र्क है? ये एक तरह का हुआ और यहाँ पर ये दूसरे तरह का हुआ। क्या आप बता सकते हो क्या डिफरेंस है? चलिए मैं ही बता देती हूँ कि ये जो नींबू अभी मेरे हाथ में है ये फ्रेश वाले हैं और छोटी डिश में जो रखे हैं वो पंद्रह दिन पुराने हैं और ये मैं अभी लेकर आई हूँ ताज़े बाज़ार से। आपके यहाँ का तो पता नहीं, पर नागपुर में नींबू बहुत महंगे मिल रहे हैं और मुझे रोज़ नींबू लगते हैं ब्लैक टी बनाने के लिए। इस ट्रिक से नींबू मेरे तीन हफ्ते तक फ्रेश रहे, उसके आगे भी रह सकते होंगे, मैंने ट्राई नहीं किया, मगर तीन हफ्ते तक नींबू में एक भी दाग नहीं आए, सब एकदम बढ़िया रहे। मैंने यहाँ पर न्यूज़पेपर का बड़ा सा पीस लिया और दो तीन लेयर पेपर का लिया और डिब्बे में उसको रख कर नींबू को पेपर के बीच में अच्छी तरह से कवर कर दिया और एयरटाइट ढक्कन लगा दिया और बस नींबू एकदम फ्रेश मिले मुझे। आप भी ये ट्राई करके देखिए। तो दोस्तों, ये सारे hacks आप आजमा के देखिए और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये टिप्स कैसे लगे और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को।